सो हेलो दोस्तों कैसो हो आप सब लोग आई होप आप एकदम अच्छे होंगे आज मैं आपके सामने एक कंपेर वीडियो लेकर आया हूँ जो व्यूवर्स मेरे कंफ्यूज थे कि वीवो टीवन ले या टीवन एक से हम परचेज कर सकते हैं यह सारे कंफ्यूजन में आपको इ फार कि करने वाला हूँ था कि इनकी डिशपले reptifice कैसे कितनी बैटरी कितना चार्जर केमरे हैं सारे काले करने वाला हूँ सुट आप के सामने दूर रूरट से चैनल को अने वीवो टीवन DR 22 है दोस्तों ये मेरे पास है 6GB RAM 108GB मेमोरी और जो Vivo T1X स्मार्टफोन है वो मेरे पास है दोस्तों 6GB RAM 108GB मेमोरी जो Vivo T1 है दोस्तों हम प्राइस की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो Vivo T1 जो 6GB 828GB में आता है वो 16,000 रुपए में आपको देखने को मिलता है ये दोनों ही स्मार्टफोन काफी अच्छे होने वाले हैं दोस्तों अगर मैं डिजाइन के बात कर लेता हूं दोस्तों तो आप देख सकते हो Vivo T1 का का काफी इस पारकल से डीजाइन पिछे की तरफ काफी अट्रेक्ट्टिव डिजाइन दिया गया है वो भी बिग लैंस के साथ में और तीन एकरे का सेट अप देखने को मिलता है यहीं पे अगर मैं बैक की बात करता हूं तो यह भी प्लास्टिक में दिया गया है बट ऐसा अट्रेक्टिव डिजाइन के साथ में यह स्मार्टफोन हमें देखने को नहीं मिलता है दोस्तों अगर मैं इन स्मार्टफोन में डिस्पले की बात करता हूं द दोस्तों यहीं पर Vivo T1 X की जो डिस्पले दोस्तों वो 6.5 इंच की डिस्पले दी गई है और यह फ्लैट डिजाइन में है आगे और पीछे की तरफ दोस्तों तो इसको आप करने में थोड़ा सा डिफिकल्ट सा मैसूस होता है थोड़ा सा बड़ा साइज हमें यह फील होता है दोस्तों अगर मैं Vivo T1 की कैमरे की बात कर लेता हूं तो रियर कैमरा आपको 50 मेगा फिक्चल का दिया गया है साथ में आपको 2 प्लेस 2 मेगा फिक्चल के आपको स्केंडरी कैमरे दिये गया है दोस्तों यहीं पे जो Vivo T1 एकसे स्मार्टफोन उसमें भी आपको 50 मेगा फिक्चल का कैमरा दिया गया है साथ में 2 मेगा फिक्चल का स्केंडरी कैमरे दिया गया है अगर मैं कैमरे परफोर्मस और डिजाइन को लेके बात करता हूं तो मेरे को Vivo T1 काफी बहतर अगर मैं आपको सेल्फी कैमरे की बात कर लेता हूं तो जो Vivo T1 स्मार्टफोन है उसमें सेल्फी कैमरा आपको दिया गया है दोस्तों 16 मेगा फिक्चल का जी हां और Vivo T1 स्मार्टफोन में आपको 8 मेगा फिक्चल का कैमरा देखने को मिलता है तो इसमें भी बाजी मार जा से सरे सेम ही परफोंस होने वाले है यहीं पे अगर मैं T1 के बाद कर देता हूं तो इस भी कांद आता है वो आता है इस smartphone में तो वो भी काफी main topic निकल के आता है कि Android 11 और Android 12 जो 2022 में आपको Android 11 से मिल रहा है T1 X में वो थोड़ा सा disappointed Vivo की तरफ से हो जाता है तो मैं definitely prefer करूँगा अगर आप Android system देखते है तो T1 को साथ में अगर मैं battery की बात करता हूं दोस्तों तो इस smartphone में इन दोनों ही smartphone में आपको पांच जरह मच की battery देखने को मिलती है यहीं पे इन smartphone में आपको अगर charger की बात कर देता हो तो काफी ज्यादा फरक देखने को मिलता है हमें जो T1 smartphone है उसमें आपको 44W charger देखने को मिलता है यहीं पे जो वीवो का T1X smartphone जो है उसमें आपको 18W charger देखने को मिलता है काफी disappointed हो जाता है shift difference आपको 1000 उपएगा दोस्तों और features इतने जादा भर-भर के T1 में दिये गए हैं दोस्तों जो T1X आपके आस-पास भी नजर नहीं आने वाला है दोस्तों अगर मैं इस वीडियो में आपको overall दोनों ही smartphone के अगर review देने वाला हूं दोस्तों तो आप देख सकते हो में को इन features के मामले में जो features काफी best है वो हमें निकल के आता है T1 smartphone जो मैं definitely आपको prefer करता हूं अगर इन दोनों ही smartphone में आप confuse हो रहे हो T1 X में बिल्कुल भी prefer नहीं करूँगा दोस्तों 1000 रुपय के फरक होते होते हैं आपको इन दोनों smartphone में charger काफी best मिलने वाला है प्रोसेसर काफी best मिलने वाला है Android system 12 मिलने वाला है दोस्तों camera का काफी फरक मिलने वाला है और एक handy और एक design अच्छा मिलने वाला है दोस्तों तो करें हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों